आप सभी को मेरा नमस्कार, जय हिंद। तो आज की इस वीडियो में हम समझेंगे कक्षा आठ विषय गणित और अध्याय ग्यारह है, इसमें क्षेत्रमिति। तो इसमें प्रश्नावली 11.1 करेंगे हम। तो प्रश्नावली 11.1 करने से पहले हम क्या करेंगे, इसके फॉर्मूले देख लेते हैं। तो आप देखो ये फॉर्मूले हैं। तो इसमें ये है अध्याय ग्यारह आपकी गणित में दिया हुआ ये। तो ये आपने ये टेबल जो है इस तरह से आपने मिलान कर लेने हैं इसमें। तो इसमें दिया हुआ जैसे ये है आयत, आयत के क्षेत्रफल का सूत्र है ये ए गुणा बी। और फिर ये वर्ग है, वर्ग का क्षेत्रफल है ए गुणा ए। ये त्रिभुज का अगर आधार और लंब दिया हो तो त्रिभुज का क्षेत्र है एक बटे दो आधार गुणा लंब, एक बटे दो बी गुणा एच। फिर उसके बाद है हमारे पास ये समांतर चतुर्भुज है। समांतर चतुर्भुज में आधार और लंब दिया है, तो समांतर चतुर्भुज के क्षेत्रफल का सूत्र ये होता है बी गुणा एच, यानी आधार गुणा ऊंचाई। ये हमारे पास वृत्त है, वृत्त की त्रिज्या दी हुई है बी, तो पाई बी स्क्वायर यानी पाई गुणा बी गुणा बी, और पाई का मान हम लेते हैं बाईस बटे सात। क्या लेते हैं हम? बाईस बटे सात। तो आपने ये ध्यान कर लेना है और ये फार्मूले आपने पहले रिवाइज कर लेने हैं। फिर उसके बाद है अब ये दिया हुआ एक्सरसाइज से पहले निम्न आकृतियों का मिलान ये बताना है कि आकृतियों के क्षेत्रफल का मिलान कीजिए। तो ये दिए हुए हैं इधर forty nine, seventy seven, ninety eight. तो अब जो ये है इसमें समांतर चतुर्भुज है ये, तो इसका 98 आता है क्योंकि 14 और 7 को गुणा कर लेते हैं, चौदह सत्ते अठानवे होते हैं। और ये है अर्धवृत्त, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल आ जाएगा पाई आर स्क्वायर बटे दो, यानी इसमें आ जाएगा बाईस बटे सात गुणा सात गुणा सात बटे दो, तो ये सेवेंटी सेवन आ जाएगा कट के। और इसमें त्रिभुज है, ये त्रिभुज का आधार दिया है फोर्टीन सेंटीमीटर, ऊंचाई दी है सेवन। तो हम जो ऊपर फार्मूला दिया हुआ है एक बटे दो आधार गुणा लंब, तो इस फार्मूले से फोर्टी नाइन आपका आंसर आ जाएगा।
तो अब हम एक्सरसाइज करते हैं 11.1। तो 11.1 एक्सरसाइज हम देखो करेंगे। तो इसमें पहला प्रश्न है, चित्र में आकृतियां दी हुई हैं, ये एक आयताकार और एक वर्गाकार खेत के माप दिए हैं इसमें। तो यदि इसके परिमाप समान है तो खेत का क्षेत्रफल किसका अधिक होगा। तो एक तो वर्ग दिया है, ये चालीस साठ मीटर उसकी लंबाई दी हुई है वर्ग की, और ये आयताकार खेत दिया हुआ है, इसकी भुजा दी हुई है 80 मीटर। तो इसमें बताना हमने किसका क्षेत्रफल अधिक होगा। तो इसमें और ये कह रहा है कि इनके परिमाप समान है, इनके परिमाप दोनों के एक समान है। तो पहले हम क्या करेंगे, वर्ग का परिमाप निकालेंगे, उस वर्ग के परिमाप को हम आयत के परिमाप के बराबर रख के आयत की ऊंचाई निकाल लेंगे। तो जब हम हमें लंबाई और ऊंचाई दोनों मिल जाएगी आयत की, तो हम क्षेत्रफल निकाल लेंगे और फिर देखेंगे किसका क्षेत्रफल अधिक है। तो इसमें उत्तर दिया हुआ है आयता वर्गाकार खेत की भुजा 60 मीटर दी हुई है और आयताकार खेत की भुजा 80 मीटर दी हुई है। फिर प्रश्न के अनुसार आयताकार खेत का परिमाप और वर्गाकार खेत का परिमाप दोनों बराबर हैं। तो आयताकार खेत का परिमाप का सूत्र लगा दिया हमने, दो गुणा लंबाई जमा चौड़ाई, और ये चार गुणा भुजा जो होती है वर्ग का परिमाप होता है, तो ये लगा दिया हमने। फिर उसके बाद हमने क्या किया, यहाँ पे देखो दो गुणा एल लंबाई दे दी हमने अस्सी, और चौड़ाई हमें पता नहीं इसकी, तो बी लिख दिया उसको, और बराबर चार गुना भुजा, भुजा वर्ग की भुजा कितनी है साठ मीटर है, तो चार गुना साठ कर दिया। फिर उसके बाद यहाँ पे देखो तो एक सौ, जब हम दो को अस्सी से गुणा करेंगे तो दो गुणा अस्सी एक सौ साठ आ गया यहाँ पे, और फिर उसके बाद दो को बी से गुणा किया दो बी आ गया, और फिर बराबर आ गया चार गुणा साठ दो सौ चालीस। तो यहाँ से हम बी का मान निकाल देंगे, सॉल्व करके चालीस मीटर आ जाता है। तो अब ये बी की यानी ये आयत की जो लंबाई है, ऊंचाई है या चौड़ाई है, वो आ गई हमारे पास चालीस मीटर, और इसकी लंबाई अस्सी मीटर है, तो इसका क्षेत्रफल निकाल लेंगे। तो पहले वर्ग का क्षेत्रफल निकालेंगे, भुजा गुणा भुजा करके साठ गुणा साठ छत्तीस सौ मीटर स्क्वायर। ऐसे ही आयताकार खेत का क्षेत्रफल लंबाई गुणा चौड़ाई करके आ गया बत्तीस सौ मीटर स्क्वायर। तो अब हम देखेंगे किसका क्षेत्रफल अधिक आया, वर्गाकार खेत का। तो इसलिए वर्गाकार खेत का क्षेत्रफल अधिक है। तो ये हमारे पास प्रश्न हो गया पहला। फिर उसके बाद है दूसरा प्रश्न। दूसरे प्रश्न में देखो क्या करेंगे। श्रीमती कौशिक के पास चित्र में दर्शाए गए मापों का एक वर्गाकार प्लाट है। ये वर्गाकार प्लाट है। ये प्लाट के बीच में एक घर बनाना चाहती है और घर के चारों ओर एक बगीचा विकसित किया गया है और पचपन प्रति वर्ग मीटर की दर से बगीचा विकसित करने का खर्चा निकालना है हमने। तो हमने पहले तो इसका क्षेत्रफल निकालना है बगीचे का। तो बगीचे का क्षेत्रफल निकालने के लिए हम क्या करें, पहले पूरे वर्ग का क्षेत्रफल प्लाट का क्षेत्रफल निकाल लेंगे और फिर जितने में मकान बनाएँगे उसका क्षेत्रफल निकाल लेंगे। पूरे प्लाट के क्षेत्रफल में से मकान का क्षेत्रफल घटा देंगे तो वो बगीचे का क्षेत्रफल आ जाएगा। तो वर्गाकार प्लाट की भुजा दी हुई है 25 मीटर, तो ये 25 मीटर चौड़ा है प्लाट पूरा। और प्लॉट का क्षेत्रफल निकालेंगे क्योंकि वर्गाकार है ये, तो भुजा गुणा भुजा 625 वर्ग मीटर इसका क्षेत्रफल आ जाएगा। अब घर की लंबाई जो है 20 मीटर है। घर की लंबाई कितनी है, 20 मीटर दी हुई है चित्र में, जितने के अंदर घर बनाना है। और उसकी चौड़ाई दी हुई है 15 मीटर। चित्र में देखो ये 15 मीटर दी हुई है और ये 20 मीटर दी हुई है। तो क्षेत्रफल निकाल लेंगे घर का, तो लंबाई गुणा चौड़ाई करके 300 वर्ग मीटर आ जाएगा घर का क्षेत्रफल। तो बगीचे का क्षेत्रफल आ जाएगा 625 में से 300 वर्ग मीटर घटा देंगे तो ये 325 वर्ग मीटर बगीचा, जिस जितने क्षेत्रफल में बगीचा होगा तो वो होगा 325 वर्ग मीटर। अब एक वर्ग मीटर पर बगीचा विकसित करने का खर्च दे रखा पचपन रुपये और 325 वर्ग मीटर का खर्च हो जाएगा पचपन गुणा तीन सौ पच्चीस, तो सत्रह हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपये टोटल खर्चा आएगा। फिर उसके बाद तीसरा प्रश्न है हमारे पास। तो तीसरा प्रश्न देखें, जैसा कि आरेख में दर्शाया गया है, कि एक बगीचे का आधार मध्य से आयताकार है। देखो ये बीच में से यहाँ से यहाँ तक आयताकार है ये, और उसके किनारों पे अर्धवृत्त लगे हुए हैं। तो बगीचे का परिमाप और क्षेत्रफल निकालना है। और इसकी लंबाई टोटल दी हुई है बीस मीटर और ये ऐसे दी हुई है इसकी सात मीटर। तो हम क्या करेंगे, कुल क्षेत्रफल निकालना है तो हम क्या करेंगे, पहले बीच के आयत का क्षेत्रफल निकालेंगे और दो अर्धवृत्त है किनारों पे तो दोनों को मिलके पूरा एक वृत्त हो जाता है, तो पूरे एक वृत्त का क्षेत्रफल निकाल लेंगे और दोनों को ऐड कर देंगे। तो देखो कुल लंबाई दी हुई है बीस मीटर, अर्धवृत्त का व्यास दिया है सात मीटर, तो अर्धवृत्त का व्यास से त्रिज्या बना निकालनी है तो त्रिज्या को दो से भाग दे दे, व्यास को दो से भाग देंगे तो त्रिज्या आ जाएगी, तो सात बटे दो त्रिज्या आ गई तीन दशमलव पाँच मीटर। फिर है आयताकार भाग की लंबाई, तो अब आयताकार भाग की लंबाई निकालनी है तो आयताकार भाग की लंबाई आ जाएगी इतनी, यहाँ से यहाँ तक, तो ये कितनी बैठेगी, सात हमने इधर निकाल घटानी है, सात इधर घटानी, चौदह घटा देंगे बीस में से, तो ये आ जाएगी तेरह मीटर। और आयताकार भाग की चौड़ाई है सात मीटर, तो आयताकार भाग का क्षेत्रफल आ जाएगा सात गुणा चौदह तेरह, तेरह सत्ते इक्यानवे मीटर स्क्वायर। अब दो अर्धवृत्त हैं दोनों कोणों पे, तो दोनों कोणों पे अर्धवृत्त हैं तो पूरा वृत्त बन जाएगा, तो इसका वृत्त का क्षेत्रफल आ जाएगा बाई बटे सात गुणा आर गुणा आर, यानी त्रिज्या गुणा त्रिज्या, तो बाई बटे सात गुणा त्रिज्या गुणा त्रिज्या तीन दशमलव पाँच गुणा तीन दशमलव पाँच, तो जब हम इनको सोल्व करेंगे तो ये आ जाएगी अड़तीस दशमलव पाँच मीटर स्क्वायर। तो बगीचे का क्षेत्रफल अब दोनों को जोड़ देंगे हम, इक्यानवे को और इसको, ये इक्यानवे है और ये है अर्धवृत्त का क्षेत्रफल, तो हम दोनों को ऐड करेंगे तो ये क्षेत्रफल आ जाएगा टोटल। अब दोनों का परिमाप भी निकालना है, तो दोनों अर्धवृत्तों का परिमाप आ जाएगा दो गुणा पाई आर, दो पाई आर होता है वृत्त का परिमाप, तो आधा परिमाप एक तरफ है आधा दूसरी तरफ है, तो पूरा हो जाएगा, तो ये आ जाएगा बाईस मीटर। और बगीचे का कुल परिमाप आ जाएगा हमारे पास, जैसे ये वृत्त अर्धवृत्त हैं दो, तो इनका तो आएगा कितना आ गया भाई, दो पाई आर बाईस मीटर आ गया, और तेरह मीटर यहाँ से यहाँ तक है और तेरह यहाँ से यहाँ तक है, तो तेरह और तेरह छब्बीस ये हो गए और बाईस ये हो गए, तो ये फोर्टी एट मीटर आ गया।
फिर उसके बाद है हमारे पास इस एक्सरसाइज में देखो कितने प्रश्न हैं, दो प्रश्न और रहते हैं तो ये भी कर लेते हैं। चलो, तो फर्श पे चौथा प्रश्न है, फर्श बनाने के लिए उपयोग की जाने वाली एक टाइल का आकार समांतर चतुर्भुज का है जिसका आधार 24 सेंटीमीटर और संगत ऊंचाई 10 सेंटीमीटर है। तो इसमें हमारे पास है चौथा प्रश्न है ये। तो हमने क्या करना, फर्श बनाना है। फर्श बनाने के लिए एक टाइल है हमारे पास समांतर चतुर्भुज के आकार की, जिसका आधार है 24 सेंटीमीटर और ऊंचाई है 10 सेंटीमीटर और दस हज़ार दस सौ अस्सी वर्ग मीटर क्षेत्रफल के एक फर्श को ढकने के लिए कितनी टाइलों की आवश्यकता पड़ेगी। तो हम क्या करेंगे, पहले फर्श का क्षेत्रफल निकाल लेंगे, फिर टाइल का क्षेत्रफल, फिर फर्श के क्षेत्रफल को टाइल के क्षेत्रफल से भाग दे देते हैं तो टाइलों की संख्या आ जाएगी। तो यहाँ पे टाइल का आधार दिया है 24 सेंटीमीटर, इसको मीटर में बदल लेंगे। 24 सेंटीमीटर को मीटर में बदलने के लिए किससे भाग देते हैं, 100 से। फिर टाइल की संगत ऊंचाई दी हुई है 10 सेंटीमीटर, इसको भी मीटर में बदल लिया। तो टाइल का क्षेत्रफल निकाल लिया हमने, आधार गुणा ऊंचाई। तो ये होता है समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल, आधार गुणा ऊंचाई। फिर है टाइलों की संख्या निकालनी है हमने। हमारे पास फर्श का क्षेत्रफल तो दिया हुआ है, तो टाइल के की संख्या आ जाएगी फर्श का क्षेत्रफल भाग एक टाइल का क्षेत्रफल। तो ये हमारे पास टाइलें आ जाएंगी पैंतालीस हज़ार टाइलें लगेंगी फर्श को ढकने में। फिर उसके बाद है अगला प्रश्न, एक और प्रश्न रह गया, इसको कर लेते हैं। इसमें है देखो, एक चींटी किसी फर्श पर बिखरे हुए विभिन्न आकारों में भोज्य पदार्थ के टुकड़ों के चारों ओर घूम रही है। भोज्य पदार्थ के किस टुकड़े के लिए चींटी को लंबा चक्कर लगाना पड़ेगा? स्मरण रखिए, वृत्त की परिधि का सूत्र है दो पाई आर. ठीक है, ये आपको सूत्र पता होना चाहिए। तो अब ये देखो, इसमें हमारे पास है पहला भाग है ये, इसमें जो चींटी है वो वृत्त की अर्धवृत्ताकार रास्ते पर गई है वही, तो त्रिज्या निकाल लेंगे पहले। 28 व्यास दिया हुआ है तो त्रिज्या आ जाएगी 1.4 सेंटीमीटर, इसको दो से भाग देते हैं तो अर्धवृत्त का परिमाप निकाल लेंगे। तो अर्धवृत्त का परिमाप होता है पाई आर और पूरे वृत्त का होता है दो पाई आर, दो पाई आर पूरे वृत्त का होता है और अर्धवृत्त का होता है तो उसको दो से भाग दे के कट कर देते हैं तो पाई आर रह जाता है। तो चींटी द्वारा चली गई तो कुल दूरी है इस चित्र में, तो इस चित्र में है हमारे पास अर्धवृत्त का परिमाप जमा व्यास, तो ये आ जाएगी अर्धवृत्त का परिमाप है चार दशमलव चार और इसका व्यास है दो दशमलव आठ, तो ये आ जाएगी इसमें। फिर दूसरे चित्र में हमने देखना है अभी किस कितनी दूरी चली, यानी इसके भी व्यास निकालना हमने और फिर इसका व्यास निकालना है। तो तीनों का व्यास निकालने के लिए हमने ये व्यास निकाल दिया इसमें। इस चित्र में हमने व्यास निकालना है तो ये चित्र दिया हुआ है, तो इसमें अर्धवृत्त का व्यास निकालना टू पॉइंट ये एट सेंटीमीटर इसकी त्रिज्या है, ये व्यास है तो त्रिज्या निकाल लेंगे एक दशमलव चार सेंटीमीटर। तो अर्धवृत्त का परिमाप वही चार दशमलव चार सेंटीमीटर आ गया। अब चींटी द्वारा तय की गई कुल दूरी है, पहले वो यहाँ से यहाँ तक ऐसे गई, फिर एक दशमलव पाँच सेंटीमीटर इधर गई, फिर दो दशमलव आठ ऐसे आई, फिर एक दशमलव पाँच फिर यहाँ आई, तो ये कुल दूरी चली उसने। तो ये हमारे पास हो जाती है, ये जोड़ लेते हैं सभी को, तो दस दशमलव दो सेंटीमीटर, दस दशमलव दो सेंटीमीटर। फिर उसके बाद है अगला चित्र है, इसमें देखो कुल दूरी निकालनी है, इसमें कितनी आएगी। तो कुल दूरी के लिए पहले चित्र में देखो दो यहाँ सेंटीमीटर गई, फिर दो ऐसे गई, और ये अर्धवृत्त की परिधि निकाल लेंगे। तो ये कुल दूरी देखेंगे कितनी, तो ये दो यहाँ पे है, दो यहाँ पे है। तो देखो इसमें अर्धवृत्त का व्यास और अर्धवृत्त की परिधि चार दशमलव चार यहाँ पे है ऊपर, तो कुल ये हो जाएगी दो जमा दो जमा चार दशमलव चार, तो ये कुल हो जाएगी आठ दशमलव चार सेंटीमीटर। तो सबसे ज़्यादा दूरी कौन सी उसमें गई है इसने, चींटी ने दस दशमलव दो सेंटीमीटर, यानी इस चित्र में सबसे ज़्यादा दूरी तय की है। तो आज की इस वीडियो में आपने ये एक्सरसाइज समझी है, इसको आपने अपनी गणित की नोटबुक में कर लेना है और तैयारी भी करनी है। और अगर आपने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया ना, तो इसको चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि इसमें आपको सभी एक्सरसाइजेज मिलेंगी। धन्यवाद, जय हिंद।